दोस्तों, चौथे टेस्ट मैच में भारतीय टीम को मुसीबत से निकालकर 90 रन बनाकर आउट हुए। Dhruv Jurel नहीं पूरा कर पाए अपना शतक, लेकिन मैच के बाद बेहद भावुक हो गए। लेकिन फिर Rohit sharma पर जो कहा उसे आपको भी सुनना चाहिए दोस्तों। आखिर Dhruv Jurel का पूरा ऑफिशियल बयान तो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। ऐसा आखिरकार rohit sharma पर वह क्या कह गए जिसको जानने के बाद पूरा भारत देश उन्हें सलाम ठोक रहा है। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, क्या टीम इंडिया चौथा टेस्ट मैच जीत पाएगी या नहीं? comment करके जरूर बताएं। दोस्तों, आप सभी तो जानते हैं कि Dhruv Jurel ने जिस तरह की बल्लेबाजी की है, चौथे टेस्ट मैच के तीसरे दिन उसकी आज हर कोई तारीफ कर रहा है। जिस पिच पर Rohit sharma जैसे खिलाड़ी मात्र दो रन बनाकर ही अपना विकेट गंवा बैठे थे, वहां टीम इंडिया मुसीबत में थी और इस मुश्किलों से निकालने का काम किया Dhruv Jurel ने। दरअसल दोस्तों, आपको हम बता दें कि इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी चुनी थी और तीन सौ तिरपन रन बनाई थी और फिर टीम इंडिया बल्लेबाजी के करने के लिए मैदान में उतरी। आपको जानकर हैरानी होगी कि टीम इंडिया के छह विकेट मात्र एक सौ इकहत्तर रन पर ही गिर चुके थे। एक सौ बयासी रन से भारत पीछे चल रहा था, लेकिन Dhruv Jurel और kuldeep yadav ने मिलकर भारतीय पारी को संभाला। इस दौरान kuldeep yadav ने अट्ठाईस रन बनाए तो Dhruv Jurel, जो कि अपने शतक की ओर आगे बढ़ रहे थे और तेज बल्लेबाजी करते हुए पूरा मैच पलट कर रख दिया था, लेकिन उनको अपने जाल में टॉम हार्टली ने फंसाया और नब्बे रन बनाकर Dhruv Jurel अपना विकेट गंवा बैठे, जिसके चलते भारतीय टीम तीन सौ सात रन ही बना पाई और टीम इंडिया छियालीस रन से पीछे रह गई। हालांकि दोस्तों, अगर कंपैरिजन में देखा जाए तो एक सौ बयासी रन की लीड जब इंग्लैंड टीम के पास थी, तब उन्हें यही लग रहा होगा कि अगले पचास रन तक भारत की पूरी टीम को ऑल आउट कर देंगे, लेकिन वहां से यहां तक लेकर आने में Dhruv Jurel का सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहा। और आपको हम बताते चलें कि अभी टीम इंडिया के लिए Dhruv Jurel ने बतौर विकेटकीपर बल्लेबाज दूसरा ही मुकाबला खेला है और इस दूसरे ही मैच में उन्होंने पूरे भारत देश का दिल जीत लिया। लेकिन दोस्तों, अफसोस की बात यह रही कि Dhruv Jurel अपना शतक पूरा नहीं कर पाए। हालांकि वो तो बड़ी आसानी से अपना शतक पूरा कर सकते थे अगर भारत के नौ विकेट ना हुए होते तो, क्योंकि अंत में उनके पास कोई विकल्प बचा ही नहीं तेज बल्लेबाजी करने का, और टॉम हार्टली ने इसी जाल में उनको फंसाया और गेंद सीधा स्टंप पर लग गई, जिसकी वजह से वो अपना विकेट गंवा बैठे। हालांकि Dhruv Jurel को ऐसा करने के लिए खुद rohit sharma ने ही कहा था। दरअसल दोस्तों, अब खुद बड़ा खुलासा करते हुए Dhruv Jurel कहते हैं कि मुझे काफी दुख है कि मैं अपनी टीम के लिए आज शतक नहीं बना पाया। अगर मैं तीस से पैंतीस रन यहां से और जोड़ लेता तो हम काफी नजदीक पहुंच जाते, लेकिन मैं ऐसा कर पाने में कामयाब नहीं हो पाया।
अब ये नब्बे रन की पारी अगर मेरी टीम को जिता नहीं सकती तो इस पारी का कोई महत्व नहीं है। मैं अपनी टीम के लिए खेलता हूं, मुझे कोई मतलब नहीं है कि मैं सौ रन बनाऊं या फिर उससे ज्यादा रन। मेरे को खुद Rohit भाई ने कहा था कि तू या तो अपना शतक पूरा कर या फिर तेज बल्लेबाजी कर। अगर शतक पूरा करना है तो लंच के बाद भी आकर तेरे को खेलना होगा। और मैंने दूसरा विकल्प सोचा कि अगर मैं तेज बल्लेबाजी करूंगा तो जल्दी हम लंच से पहले हो सकता है कि इंग्लैंड की टीम पर बढ़त हासिल कर ले, विफल रहा। लेकिन मुझे खुशी है कि 90 रन बनाकर मैं अपनी टीम को करीब लेकर आया हूं और Rohit भाई की वजह से यह सब हो पाया। अगर वो मुझे सलाह नहीं देते इस मैदान पर बल्लेबाजी की तो शायद मैं इतने रन भी नहीं बना पाता। तो दोस्तों, Dhruv Jurel ने ऐसा कहकर लाखों करोड़ों हिंदुस्तानियों का ही दिल जीत लिया है। लेकिन अब आपको क्या लगता है, क्या टीम इंडिया यहां से मुकाबला जीत पाएगी या नहीं? आप अपनी राय comment करके जरूर बताएं और खेल जगत से जुड़ी ऐसी ही और भी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।